सबसे पहले स्वागत है आप सभी को इस नए वीडियो पे। यह इन्फॉर्मेशन मिथिला विश्वविद्यालय के part one, part two, semester one और सेमेस्टर फोर के वैसे छात्र छात्राओं के लिए है जो रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं। देखिए, रिजल्ट को लेकर के अच्छी खबर आई है। अब आप लोगों के रिजल्ट जल्द हो सकते हैं जारी। कारण क्या है वो मैं आप लोग को बताऊंगा। इससे पहले आप लोग प्रेस विज्ञप्ति देख सकते हैं। लगभग तीन लाख या चार लाख छात्र छात्राओं के रिजल्ट फंसा हुआ है। इसको लेकर के आज विशेष मंथन होना है और आप लोगों के आ, कुछ छात्र छात्राओं के रिजल्ट जो जारी होने की जो संभावित तिथि है वो भी अनाउंस की गई है। मैं आप लोगों को वही बताऊंगा। वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो चैनल तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके और उसको ऑन करके जरूर रखिएगा। तो चलिए बिना समय गवाए पूरे के पूरे इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को बता देता हूँ। जितने भी छात्र छात्राएं पार्ट वन, पार्ट टू और सेमेस्टर वन, सेमेस्टर फोर के रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं। आज के प्रेस विज्ञप्ति में जो रिजल्ट को लेकर के इन्फॉर्मेशन दी गई है वो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। देखिए, मिथिला विश्वविद्यालय के तीन लाख विद्यार्थियों के रिजल्ट को लेकर आज होगा विशेष मंथन। अब विशेष मंथन हो रहा है, पहले मंथन हो रहा था, अब विशेष मंथन हो रहा है। जो पहले होना चाहिए वो अब हो रहा है। चलिए देख लेते हैं क्या अपडेट है। पुरानी डाटा कंपनी के साथ कानूनी विवाद में पीस रहे विद्यार्थियों में पनप रहा आक्रोश। आक्रोश तो हो ही रहा है अब, ठीक है। जो बताया जा रहा है आनंद मोहन मिश्रा जी के द्वारा, देख सकते हैं हेडिंग कि पुरानी डाटा कंपनी के कारण परीक्षा परिणाम आने में देरी, और पूरी जानकारी यहाँ पे दी गई है। पूरा जानकारी को डिटेल में बताने का प्रयास करता हूँ। चलिए लाइन बाय लाइन पढ़ करके सुनाऊंगा। इसी में आप लोगों को पता चल जाएगा कि आप लोगों के रिजल्ट चाहे वो पार्ट वन का हो या पार्ट टू का हो या पीजी वाले छात्र छात्राओं का हो, सभी जानकारी इसमें दी गई है। ठीक है। Lalit Narayan Mithila विश्वविद्यालय के स्नातक और स्नातकोत्तर के तीन लाख से अधिक विद्यार्थी परीक्षा परिणाम नहीं निकलने से परेशान हैं। इसमें स्नातक प्रथम खंड जिसका सत्र 2020 से 23 के लगभग पौने दो लाख विद्या या परीक्षार्थी छः माह से परीक्षा परिणाम के इंतजार में बैठे हैं। इसके साथ ही स्नातक द्वितीय खंड सत्र 2019 से 22 का भी परीक्षा परिणाम अब तक अधर में लटका हुआ है। इस बीच लंबित परीक्षा परिणाम प्रकाशित करने को लेकर 6 मई 2022 अर्थात आज के दिन को विश्वविद्यालय के अधिकारियों की विशेष बैठक बुलाई गई है। इसमें पुरानी डाटा कंपनी से परीक्षार्थियों के परीक्षा संबंधी डाटा आदि को लेकर चर्चा की जाएगी। और इसके बाद है नीचे परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर आनंद मोहन मिश्रा ने बताया कि पुराना पुरानी कंपनी के पास तीन सत्रों के परीक्षा परिणाम संबंधित डाटा है, अर्थात तीन सत्र के हैं।
कंपनी परीक्षार्थियों की डाटा देने से आनाकानी कर रही है, जबकि कंपनी के बकाया तीन करोड़ के भुगतान संबंधी फाइलें भी आगे बढ़ गई है या बढ़ा दी गई है। देखिए, कंपनी के तीन करोड़ जो पैसा बचा हुआ है उनकी फाइल आनंद मोहन मिश्रा जी के कहना है कि उनकी फाइल आगे बढ़ा दी गई है उनके भुगतान के लिए। इसके बाद भी कंपनी परीक्षार्थियों के भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रही है और कौन कर रहा है वो आप लोगों को पता है। जो डेट है मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। परीक्षा नियंत्रक ने कहा कि स्नातक द्वितीय खंड सत्र 2019 से 22 के परीक्षार्थियों की कॉपी जांच चल रही है। अरे भाई, सत्ताईस तक चल रही थी, अभी भी चल रही है। संभवतः 6 मई के दूसरे सप्ताह या तीसरे सप्ताह में रिजल्ट प्रकाशित की जा किया जा सकता है। पार्ट टू वाले छात्र छात्राएं, यहाँ पे जो अपडेट आ रही है उसमें आप लोगों को समझ में आ चुका है कि आप लोगों के रिजल्ट इस महीने के द्वितीय या तृतीय सप्ताह में जारी किए जा सकते हैं, आनंद मोहन मिश्रा जी के कहे अनुसार। वहीं उन्होंने कहा कि स्नातक प्रथम खंड सत्र 2020 से 23 का परीक्षा परिणाम पुरानी डाटा कंपनी द्वारा परीक्षार्थियों का डाटा ससमय उपलब्ध नहीं कराने के कारण रिजल्ट में विलंब हो रहा है। स्नातकोत्तर प्रथम सेमेस्टर सत्र 2020 से 22 और स्नातकोत्तर चतुर्थ सेमेस्टर 2019 से 21 के लगभग एक लाख परीक्षार्थियों का परीक्षा परिणाम भी डाटा कंपनी के अड़ियल रवैया के कारण अब तक प्रकाशित नहीं किया जा सका है। मैं आप लोगों को बता दूं कि पार्ट वन के छात्र छात्राओं का पार्ट स्नातकोत्तर चतुर्थ सेमेस्टर और प्रथम सेमेस्टर के छात्र छात्राओं का रिजल्ट भी नहीं आया है और कंपनी आनंद मोहन मिश्रा जी के अनुसार कि डाटा एजेंसी ऐसा कर रही है। इसके बाद जो है आगे की जानकारी इसमें दी गई है। मैं आप लोगों को पुरानी डाटा कंपनी के पास है खंड सत्र दो हज़ार अठारह से इक्कीस का परीक्षा परिणाम संबंधी डाटा परीक्षा विभाग को दिया था। इसके बाद तृतीय खंड का परीक्षा परिणाम जारी किया गया, लेकिन परीक्षा परिणाम जारी होने के तीन माह बीत जाने के बाद भी अब तक छात्र छात्राओं को अंकपत्र सहित अन्य प्रमाण पत्र उपलब्ध नहीं हुए हैं। ये आप लोगों को सभी जानकारी समझ में आ चुका होगा, इसे भी आप लोग पढ़ लीजिए कि क्या क्या कहा गया है। मैंने बहुत सारे जानकारी ज़्यादा देर में बताए हैं, तो यहाँ पे इस अपडेट के माध्यम से आप लोग तो समझ ही गए होंगे कि आप लोग के रिजल्ट को लेकर के आज के दिन बैठक हो रही है, जिसमें आनंद मोहन मिश्रा जी के कहे अनुसार कि जो डिग्री पार्ट टू के छात्र छात्राएं उनके रिजल्ट द्वितीय सप्ताह या तृतीय सप्ताह में जारी किए जाएंगे। और आज के बैठक में पार्ट वन और सेमेस्टर वन सेमेस्टर फोर वाले छात्र छात्राओं के रिजल्ट को लेकर के या डाटा को लेकर के बात विचार होंगे। तो देखना होगा कि यह क्या अपडेट आते हैं, मैं आप लोगों को दे दूंगा। फिलहाल आप लोग वीडियो देखिए, इसके लिए धन्यवाद।